हेलो एवरीवन, आप सभी लोग कैसे हैं? I hope so आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। Archana Mahadev Bhakt चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी जो मैं लेके आई हूँ आप लोग को दिखा रही हूँ, इतना खस्ता, इतना टेस्टी और इतना अंदर से सॉफ्ट और बाहर से बिल्कुल कुरकुरा, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेके आई हूँ। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट ठुकवे की रेसिपी लेके आई हूँ। इसको आप बिस्किट भी कह सकते हैं और ठुकवे भी कह सकते हैं। ठुकवा ये बहुत ही ईजिली बन के तैयार होगा और बहुत ही अच्छा तैयार होगा और आप किसी को भी ये बना के खिलाइए, सभी को मज़ा आ जाएगा फ्रेंड्स। तो चलिए बताते हैं आपको कि ये कैसे बनेगा, इसकी रेसिपी आप लोग से शेयर करते हैं। ये बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में आप लोग को और आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इसे। वीडियो पूरी देखिएगा फ्रेंड्स, तभी आप लोग को समझ में आएगा कि हमने इसे कैसे बनाया हुआ है और इसमें क्या-क्या चीज़ें हमने डाली हुई हैं। तो वीडियो पूरी देखिएगा। सबसे पहले हमने लिया है आटा। आटा लिया है हमने करीब 500 ग्राम और चीनी हमने इसमें ऐड किया है 250 ग्राम। आपको जितना बनाना हो कम ज़्यादा कर सकते हैं इसके अकॉर्डिंग। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे घिसे हुए नारियल। हमने चीनी का इसमें कम इस्तेमाल किया है, हमें बहुत ज़्यादा मीठा नहीं बनाना है। हम हल्का मीठा बनाएंगे तो सभी लोग घर में खा सकते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि हमने इधर नारियल घिस के रखा हुआ है। आप चाहे तो मार्केट से भी बुरादा इसका ले आ सकते हैं, घिसा हुआ नारियल ला सकते हैं, पर हमने घर में ही घिसा हुआ है। तो ये देखिए हमने नारियल डाल दिया इसमें घिसा हुआ और इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से किशमिश। इसमें नारियल का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं या आप चाहें तो कोई भी इसमें ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। हमने इसमें दिए देखिए, हमने इसमें किशमिश थोड़े से डाल दिए हैं, इसका भी टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा, इतना मस्त आता है। आप किसी भी ओकेज़न में अपने फ्रेंड्स को, अपने गेस्ट को बना के खिला सकते हैं, वो सभी लोग आपकी तारीफ़ ही करते रह जाएंगे, कहेंगे वाह आपने कितना अच्छा बनाया है। ये बिल्कुल खस्ता, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला बनता है और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। मेरे घर में तो बन जाता है तो ख़त्म तुरंत ही हो जाता है। मैं जितना ही बनाती हूँ बस दो चार दिन ही चल पाते हैं, इतना सबको पसंद आता है। तो अब इसमें हमने थोड़े से कुरकुरे होने के लिए डाला है सूजी। सूजी हमने करीब तीन बड़े चम्मच के हिसाब से ऐड किया है, अपने अंदाज से हमने डाला है। आप किसी भी चीज़ से मेजरमेंट कर सकते हैं।
हमारा ठुकवा ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनके तैयार होगा। क्रिस्पी होने के लिए हमने इसमें सूजी का इस्तेमाल किया है और मुलायम होने के लिए हमने थोड़े से इसमें ऑयल का इस्तेमाल किया है। तो ऑयल हमने डाला है करीब तीन बड़े चम्मच और आप इसी तरह से बनाइएगा और मेरे मेज़रमेंट को देखते रहिएगा और इसी तरह से ट्राई करिएगा। तो आप जो भी ऑयल यूज़ करते हो उसको आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हम लास्ट में डालेंगे मीठा सोडा। बिल्कुल चुटकी भर हम इसमें डालेंगे खाने वाला मीठा सोडा। आप बेकिंग पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने लिया है बिल्कुल चुटकी भर, बिल्कुल ज़रा सा हमें इसे ऐड करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। और अब हम सभी को चलिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हाथों से। खूब अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको आटा की तरह गूँथ लेंगे। और इसका डो हमें बहुत हार्ड भी नहीं बनाना है और बहुत सॉफ्ट भी नहीं बनाना है, बिल्कुल हमें मीडियम पे रखना है। आटा बिल्कुल मीडियम गुथा हुआ होना चाहिए। तो सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लिए, हमने सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब चलिए आटे का डो हम तैयार कर लेते हैं और इसको हम आटा गूँथेंगे जो है गुनगुने पानी से। गुनगुने पानी से हम क्यों गूँथेंगे वो भी आप लोग को बता रहे हैं। हमें गुनगुना पानी इसलिए इस्तेमाल करना है क्योंकि सूजी इसमें डली हुई है और अगर हम गुनगुने पानी से इसे गूँथेंगे तो सूजी जो है पानी गुनगुना जो रहेगा जल्दी से एब्जॉर्ब कर लेगी और अच्छे से ये फूल जाएगा और बहुत ही अच्छा और खस्ता बन के तैयार होगा हमारा ठुकवा। इसलिए हम गुनगुने पानी का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा ही बेहतर होगा। तो हम गुनगुने पानी से ही इसको आटा का डो तैयार करेंगे। तो लीजिए हमने पानी गरम कर लिया और अब चलिए आटा गूँथ लेते हैं और थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी इसमें डालेंगे, इकट्ठे पानी ना डालें और गरम इतना रखें कि आपका हाथ सह सके। तो ये देखिए इस तरह से हम धीरे-धीरे थोड़ा-थोड़ा करके आटा गूँथ लेते हैं। तो ये लीजिए हमारा आटा गूँथ के तैयार है। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से आप लोग को भी आटा का डो तैयार करना है, ना तो बहुत हार्ड ना तो बहुत सॉफ्ट। अब चलिए इसको हम रेस्ट होने के लिए थोड़ी देर ढक के रख देते हैं।
जब तक हमारा आटा रेस्ट हो रहा है तब तक हम गैस को कर लेते हैं ऑन और इस पे रखते हैं कढ़ाई और कढ़ाई में डालेंगे तेल और तेल को होने देंगे गरम। तो गैस को हमने कर लिया ऑन। अब इसमें डालते हैं तेल और गर्म होने देते हैं।
थोड़ी देर हो चुके हैं और चलिए हम अपना आटा चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ये रेस्ट हो चुका है, बिल्कुल अच्छे से ये तैयार हो गया है और चीनी भी हल्की हल्की सी मेल्ट हो चुकी है और ऊपर से थोड़ी थोड़ी सी दिख भी रही है और यही थोड़ी सी चीनी जो ऊपर दिखती है बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो ये देखिए हमने लोई निकाल ली है, अब बना लेते हैं हम ठुकवे। तो ये देखिए हल्के से चिपचिपे लग रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप सूखा आटा इस पर लगा सकते हैं। तो चलिए थोड़ा सा हम सूखा आटा लगा लेते हैं ताकि हाथ में चिपके नहीं।
तो ये देखिए इस तरह से हम थोड़े से आटा सूखा लगा लेते हैं। इसमें स्वाद में कोई फ़र्क नहीं आएगा, ये बिल्कुल वैसे ही टेस्टी बिल्कुल मस्त बन के तैयार होगा। तो आप किसी भी शेप में ठुकवा बना सकते हैं, चाहे तो आप सांचे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यदि आपके पास हो। मेरे पास सांचा नहीं है तो हम ऐसे ही हाथों के द्वारा ही बढ़िया सा एकदम इसका डिज़ाइन तैयार करते हैं। आप किसी भी शेप में इसको बना सकते हैं जैसा आपका मन चाहे। तो ये देखिए हम किस तरह से शेप इसका बना रहे हैं, आप लोग को दिखा रहे हैं। कोई परेशानी नहीं, कोई दिक्कत नहीं, बहुत ही ईजिली बन के तैयार हो जाएगा और बहुत ही मस्त बन के तैयार होगा। आप लोग देखते रहिए और ऐसे ही मेरे वीडियो को प्यार देते रहिए और मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। सब्सक्राइब करेंगे तभी तो मेरी वीडियो आगे तक जाएगी और आप लोग को सभी मेरी वीडियो दिखती रहेगी जो भी मैं वीडियो अपलोड करती हूँ। तो इसी तरह से थोड़ा-थोड़ा हम लोई लेते रहेंगे और बनाते रहेंगे। और तेल हमारा गर्म हो चुका है और कढ़ाई हमने रख दी है गैस पे ऑन करके। और इसी तरह से हम बना बना के थोड़ा ठुकवा रख लेते हैं और तेल जैसे ही गर्म होगा उसमें हम ऐड कर देंगे। आप किसी भी शेप में बना सकते हैं। ये देखिए हमने अलग-अलग डिज़ाइन में इसको तैयार किया है। तो तेल हो गया गरम और हम डाल देते हैं ठुकवे जितने बने हुए हैं। और ध्यान रखिएगा इसको बिल्कुल धीमी आंच पे सेकना है ताकि ये अंदर से बिल्कुल अच्छे से पक जाए और हमारा बिल्कुल खस्ता ठुकवा बन के तैयार हो। तो धीमी धीमी आंच पे हम इसको धीरे धीरे पकाएंगे, धीरे धीरे हम इसको फ्राई करेंगे। तरह तरह की डिज़ाइन के हम बना के आप लोग को दिखाएंगे, तो आप लोग देखते रहिएगा। तो इसको होने देते हैं। चलिए बाकी ठुकवे हम तैयार कर लेते हैं।
इस तरह से भी ठुकवे बनाए बहुत ही अच्छे लगते हैं।
ये देखिए फ्रेंड, मुझे तो इसका डिज़ाइन बहुत ही प्यारा, बहुत ही यूनिक लग रहा है। कोई कह ही नहीं सकता कि ये बिना सांचे के बन के तैयार हुआ है। तो आप भी बना सकते हैं। ये देखिए हमने इसमें डाल दिया है कढ़ाई में, कितने अच्छे से तल रहा है।
तो देखिए कितना अच्छा ये फुला हुआ है। ये देखिए ये तो और भी अच्छा लग रहा है देखने में।
जितने भी शेप हमने बनाए हैं सबकी भी, सबकी डिज़ाइन बहुत ही प्यारी लग रही है, बहुत ही अच्छी लग रही है। ये सभी देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। देखिए बिना सांचे के भी हम ऐसे बना सकते हैं घर में। हमें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि हमारे पास सांचा नहीं है, हम कैसे बनाएं डिज़ाइन। हम डिज़ाइन अपने घर में भी इस तरह से तैयार कर सकते हैं। देखिए कितना अच्छा बना हुआ है, बिल्कुल फुला फुला। ये तो हो चुका है और इसको अब हम निकाल लेते हैं। ये देखिए, तो लीजिए नए नए तरीके से बना हुआ डिज़ाइन जो कि मैंने आप लोग को दिखाया कि मैं किस तरह से बनाई हूँ, कितना ही खस्ता बना हुआ है। ये देखिए, देखिए ये दब रहा है पूरा, बहुत ही खस्ता बना हुआ है। ये देखिए, और इसमें भी बन रहा है। देखिए इसकी डिज़ाइन कितनी अच्छी उभर के आई है। कोई कह नहीं सकता कि ये बिना सांचे की बनी हुई है। तो अभी इसको मैं तोड़ के और खा के आप लोग को बताऊंगी कि ये कैसा बना है। लीजिए इसको हम तोड़ के दिखाते हैं। ये देखिए कितना क्रंची बना हुआ है। ये देखिए कितना क्रंची बना हुआ है। देख रहे हैं कितना खस्ता है ये, बिल्कुल टूट जा रहा है। और इसको अब मैं खा के बताती हूँ आपको कि ये कैसा बना हुआ है। लीजिए गरम गरम स्वादिष्ट ठुकवा बनके तैयार है। आप भी खाइए, गेस्ट को भी खिलाइए और बच्चों को भी खिलाइए और बड़े बूढ़ों को भी खिलाइए। ये इतना खस्ता है कि बिना दांत के भी वो खा सकते हैं। तो लीजिए, स्वादिष्ट और सेहत से भरपूर, बहुत ही इजी है बनाना इसे, कोई झंझट नहीं, कोई मेहनत नहीं। और किसी भी ओकेज़न पे बना के अपने गेस्ट को भी ज़रूर खिलाएं। देखिए इसकी डिज़ाइन कितनी अच्छी उभर के आई है।